Hello student, this is Pankaj Dhiman, faculty member of SBS Law College Sri Ganganagar. Today we are going to start next topic of the contract second. Uh, question is the right and duties of the bailer and bailee. तो हम कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट पढ़ रहे हैं। कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट में आपने देखा कि टू पार्टीज़ होती हैं, एक पार्टी दूसरी पार्टी को कुछ गुड्स डिलीवर करती हैं फॉर अ स्पेसिफिक टाइम, और after the completion of such purpose, जैसे उस पर्पस को पूरा हो जाता है वो चीज़ उसको वापस कर दी जाती है। तो यहाँ पे दो पार्टीज़ होती हैं, बेलर एंड बेली। बेलर वो है जो गुड्स की डिलीवरी करता है सेकंड पर्सन को, और बेली वो है जिसको गुड्स की डिलीवरी की जाती है। आम लाइफ में बहुत जगह हम कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट को यूज़ करते हैं। तो आपने उसके एसेंशियल एलिमेंट देखे कि प्रॉपर्टी हमेशा मूवेबल ही होगी, प्रॉपर्टी की डिलीवरी बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेसिफिक टाइम वहाँ पे, स्पेसिफिक पर्पस वहाँ पे होना चाहिए। ये सारी चीज़ें आपने बेलमेंट में देखी। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन रेज होता है कि एक कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट के अंडर बेलर और बेलीज की क्या-क्या Rights and Duties हैं। तो देखिए, आ, आ, section 149 to 167 of Indian contract mentions the rights and duties of the bailer and bailee. तो जो बेलर्स के राइट्स हैं वो बेलीज की ड्यूटी होंगी, ये ध्यान रखना। जो बेलर के राइट हैं वो बेली की ड्यूटी है, और जो बेलर की ड्यूटी है वो बेली के क्या है, राइट्स हैं, ये आपको ध्यान में रखना। तो अगर आप राइट्स ऑफ बेलर पढ़ लेते हैं तो यहाँ पे आपकी duties, uh, of the, uh, bailee clear हो रही हैं, ठीक है जी। तो हम इसको यहाँ पे समझेंगे। यहाँ पे भी ये लिखा हुआ है, hence the right of bailers are the duties of the bailee and the right of the bailee are the duties of the bailer, ये आपको ध्यान में रखना है। तो सेक्शन 149 टू 167 जो है Indian Contract एक्ट जो है बात करता है बेलर एंड बेलीज की ड्यूटीज़। तो एक कॉन्ट्रैक्ट होता है मान लीजिए बेलमेंट का, तो अब यहाँ पे बेलमेंट के कॉन्ट्रैक्ट में बेलर जो कि चीज़ों को डिलीवर कर रहा है उसके क्या-क्या राइट्स वहाँ पे बन जाते हैं। देखिए सबसे पहला उसके पास राइट है right to receive back the goods. अगर उसने किसी चीज़ की डिलीवरी की है किसी पर स्पेसिफिक पर्पस के लिए और स्पेसिफिक टाइम के लिए, तो after the completion of such purpose और टाइम जैसे पूरा हो जाता है वो अपनी चीज़ वापस ले सकता है। तो बेलर का पहला राइट ये है कि वो अपनी चीज़ को वापस जो है ले सकता है। तो यहाँ पे ड्यूटीज़ क्या है, अब ड्यूटी देखिए हम बेली की, तो बेली की ड्यूटी ये बनती है कि टाइम पे वो चीज़ की डिलीवरी करे किसको वापस। तो जैसे ही बेली को जो चीज़ डिलीवर की गई थी आ, उसका अब टाइम हो गया वापस करने का, तो ये उसकी ड्यूटी है बेली की कि वो उसको वापस करे। तो बेलर का राइट है चीज़ को वापस लेना, ड्यूटी है बेली की उस चीज़ को वापस देना। राइट टू द कॉम्पनसेशन, तो बेलर को यहाँ पे राइट है कि वो कॉम्पनसेशन ले सकता है दो कंडीशंस में। कहाँ पे, when the loss occur to the goods due to the negligence of the bailee. तो जहाँ पे जो आपने चीज़ डिलीवर की थी उसमें कोई लॉस हो जाता है, ठीक है, जो चीज़ आपने की थी, नेग्लिजेंस किसका है, बेली का है उस कंडीशन में, तो फिर उसको वहाँ पे वो कॉम्पनसेशन लेने का राइट है। When the bailee fails to return the goods, या फिर बेली जो है टाइम पे, अ, उस चीज़ की डिलीवरी वापस से नहीं कर पाता, आपने एक चीज़ उससे ली डिलीवरी करवाई कि मुझे ये गाड़ी चाहिए और बेलर ने आपको बोला कि ये गाड़ी मुझे वापस कर देना कल, आप कल उसको वापस नहीं कर पाते हैं, तो इसमें लॉस हुआ यहाँ पे बेलर को, तो बेलर यहाँ पे कॉम्पनसेशन लेने का राइट जो है रखता है। It is a duty of the bailee that he shall take such care of goods under the bailment as a as a man of ordinary prudence would take care of the goods. तो जैसे एक साधारण आदमी अपनी चीज़ की जो रक्षा करता है, सुरक्षा करता है, उसको संभाल के रखता है, वैसे ही उसको बेलर की जो गुड्स है उसको भी संभाल के रखता है। अगर वो ऐसा नहीं कर पाता है तो बेलर को यहाँ पे राइट है कॉम्पनसेशन का। तो यहाँ पे अगर बेली की ड्यूटी क्या है कि उस कॉम्पनसेशन को पे करना, आगे आप पढ़ लेंगे इसको, तो यहाँ पे साथ साथ में ड्यूटीज़ मैं आपको बता दूंगा। देखिए केस आपके पास Jagdish Chandra Trikha versus Punjab National Bank के केसेस में बेलर ने कुछ ऑर्नामेंट्स थे अपने बेलर के बेली के बैंक में रखे थे। जब लॉकर ओपन किए, जिस लॉकर में रखे थे वहाँ पे कुछ ऑर्नामेंट कम निकले, तो कोर्ट ने बैंक को लाइबल यहाँ पे माना और कॉम्पनसेशन पे करने के लिए बोला, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया कि ये स्पेशल काइंड ऑफ बेलमेंट होता है जहाँ पे चीज़ों को जो एज ए सिक्योरिटी रखा जाता है बैंक में। तो कॉम्पनसेशन लेने का राइट आपके पास आ गया। इसके अलावा right to rescind the contract, तो कॉन्ट्रैक्ट को रिसिंड करने का राइट भी यहाँ पे किसके पास है, बेलर के पास है, मतलब कॉन्ट्रैक्ट को वो ख़त्म कर सकता है। एग्जाम्पल आपके पास, A let to B him a horse for his own riding. A ने बी को एक घोड़ा जो है किराए पे दिए ताकि आप उस पर हॉर्स राइडिंग कर सकते हैं, लेकिन बी ने क्या किया, उस घोड़े को एज ए कैरेज यूज़ करना स्टार्ट कर दिया, घोड़ा गाड़ी बना दिया और सामान ढोना स्टार्ट कर दिया। तो ये ऑप्शन है, ए पे भी उस कॉन्ट्रैक्ट को ख़त्म कर सकता है, क्योंकि वो एज़ पर कंडीशन काम नहीं कर रहा है, तो वो उस कॉन्ट्रैक्ट को कभी भी बीच में तोड़ सकता है जब एज़ पर कंडीशन काम नहीं होता है। तो right to terminate the terminate the bailment, यहाँ पे बेलर के पास राइट है कि वो बेलमेंट को बेलमेंट को कभी भी टर्मिनेट कर सकता है अगर वो एज पर कंडीशंस काम नहीं करता है। Where the bailer lends any goods gratuitously, बिना अकारण किसी चीज़ को दे देता है और तो बेलर उसको उसको ख़त्म करने का राइट रखता है कि अगर कोई चीज़ उसने बेली को बोली है वो उसको उस तरीके से परफॉर्म नहीं करता है और उसको लॉस वहाँ पे हो रहा है तो वो उस कॉन्ट्रैक्ट को ख़त्म कर सकता है। तो बेली के पास, बेलर के यहाँ पे पास राइट आपने देख लिए, वो अपनी चीज़ वापस ले सकता है, वो कॉम्पनसेशन ले सकता है, वो कॉन्ट्रैक्ट को ख़त्म कर सकता है, तो कॉन्ट्रैक्ट को टर्मिनेट कर सकता है। Right to increase the receive the increase, अगर बेलर ने कोई चीज़ बेली को दी थी फॉर स्पेसिफिक पर्पस, लेकिन उस चीज़ में कुछ ना कुछ बढ़ोतरी होगी, उसकी वैल्यू बढ़ गई, तो उस वैल्यू को भी लेने का अधिकार यहाँ पे बेलर को है। ये नहीं कि वो चीज़ दी गई थी उसके जहाँ इंक्रीजमेंट था वो बेली अपने पास रख ले, नहीं। बहुत एक अच्छा एग्जाम्पल यहाँ पे दिया हुआ है। A leaves a cow, A ने एक काऊ जो थी वो बी की कस्टडी में रखी, काऊ को एक काफ हो गया, ठीक है। तो अब बेली ये नहीं बोलेगा कि उसने तो मुझे सिर्फ गाय ही दी तो मैं गाय वापस करूँगा, उसको वो काफ भी वापस देना पड़ेगा, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट के अंडर जो भी इंक्रीज हुआ है उस गुड में उसको लेने का राइट भी बेलर के पास होता है। आगे आपके पास right to separate his goods from the mixture. अगर बेलर ने जो चीज़ दी थी वो बेली ने अपनी बाकी चीज़ों के साथ मिक्स कर दी तो उस कंडीशन में उस चीज़ को वो सेपरेट करने का राइट रखता है। Right to separate his own good from the mixture, तो जहाँ पे सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं बेलर की बेली की, तो अपनी चीज़ों को वो अलग कर सकता है। Right to receive the expenses of separation, separation में जो खर्चा आया है उसको वो जो यहाँ पे ले सकता है। Right to be compensated for the loss of good when the goods can not be separated. कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जब मिक्सचर उनका हो जाता है तो उनको अलग करना मुश्किल हो जाता है। जैसे चावल जो है, बेलर के चावल थे और बेली के चावल वो इकट्ठे हो गए तो अब उनको सेपरेट कैसे करेंगे, उस कंडीशन में कॉम्पनसेशन ले सकता है। Right to be fulfilled for the damage due to the mixing, जो भी डैमेज उसको वो सारे ले सकता है। तो यहाँ पे उन कंडीशंस में यहाँ पे चीज़ें मिक्स हो जाती हैं। देखिए यहाँ पे एक स्पेशल काइंड ऑफ राइस है, उसकी कीमत पैंतालीस रुपये है। बी जो है एक ही कंसेंट के बिना उसको अपन सॉरी फ्लोर है, फ्लो गलत लिखिए, फ्लोर है तो, और इंडिया जो कंट्री फ्लोर है उसके साथ उसको मिक्स करता है। अब आटे को तो अलग किया नहीं जा सकता, उस आटे की कीमत ट्वेंटी फाइव थी जो मिक्स किया गया। बी मस्ट कॉम्पनसेट ए, तो बी जो है यहाँ पे ए को कॉम्पनसेट करेगा क्योंकि ये जो आटा अब जो मिक्स हो गया कोई बाहर का है कोई देश का है, उसको सेपरेट नहीं किया जा सकता, तो जितना उसका कॉम्पनसेशन बनता है वो उसको दिया जाएगा। तो बेलर के पास ये राइट है कि अगर ये उसकी चीज़ें जो हैं, गुड्स जो है जो उसने डिलीवर की थी वो मिक्स हो गई हैं और उनको सेपरेट नहीं किया जा सकता, अब तो कॉम्पनसेशन लेने का राइट वहाँ पे रखता है। अब ड्यूटीज़ देख लेते हैं बेलर की। तो बेलर के राइट्स आपने देख लिए, वो कॉम्पनसेशन ले सकता है, अपनी चीज़ को वापस ले सकता है, वो कॉन्ट्रैक्ट को ख़त्म कर सकता है, कॉन्ट्रैक्ट को टर्मिनेट कर सकता है, अगर चीज़ें मिक्स हो गई हैं तो उनको अलग करवा सकता है, अलग नहीं हो सकती हैं तो कॉम्पनसेशन ले सकता है, डैमेज ले सकता है। ड्यूटीज़ क्या है? ड्यूटी सबसे पहले है ड्यूटी टू डिलीवर गुड्स। तो अगर कोई बेलमेंट का कॉन्ट्रैक्ट होता है, जो चीज़ जो है उस बेलमेंट कॉन्ट्रैक्ट के अंडर उसको देनी है, उसको डिलीवर करना है, तो वो उस चीज़ को डिलीवर करने की उसकी जिम्मेवारी बनती है। दूसरा, duty to disclose the fact. अगर जो चीज़ आप किसी को डिलीवर कर रहे हैं एज ए बेलर और अगर उस चीज़ में कोई डिफेक्ट है तो आपको उस डिफेक्ट को बताना भी वहाँ पे ज़रूरी है। जैसे ए जो है बी को एक घोड़ा जो है किराए पे देता है, जनरली घोड़ा गुड है लेकिन कई बार वो विकसित हो सकता है। ऐसा ही हुआ, ए जब उससे राइड करना लगा तो उसको वहाँ पे उसको इंजरी होगी। ए को बताना चाहिए था यहाँ पे बी को कि घोड़ा जो है कई बार विक्षित हो जाता है, तो इस कंडीशन में जिम्मेवारी बन जाती है उसकी कि वो सभी फैक्ट को डिस्क्लोज करे गुड्स से रिलेटेड। उसने नहीं किया तो यहाँ पे जो कॉम्पनसेशन उसको पे करना पड़ सकता है। ड्यूटी टू बियर एक्सपेंसेस, तो यहाँ पे उस चीज़ से रिलेटेड जितने भी एक्सपेंसेस हैं, मान लीजिए बेली ने उस चीज़ को संभाल में रखने की जो चीज़ आपने उस पर्सन को डिलीवर की है, बेली को डिलीवर की है, बेली जो है उस चीज़ को संभाल के रखने के लिए बहुत सारा खर्चा करता है, उसको एक्सपेंसेस वहाँ पे होते हैं, तो वो सारे एक्सपेंस जो है उसको पे करने की ड्यूटी बन जाती है किसकी, बेलर की। Section 158 says that the bailer is bound to make payment of all such expenses which the bailee spend for the care, security and custody, transport, repair of the good. जो भी चीज़ आपने आ, उसको दी थी, अगर उसकी रिपेयर की ज़रूरत पड़ी तो उसने रिपेयर कराए, उसको उसने सिक्योरिटी के साथ रखा, उसको ट्रांसपोर्ट और रिपेयर का खर्चा जो आया, उसकी केयर सिक्योरिटी जो की, उसके लिए जो भी बेली का खर्चा है वो उसको देना पड़ेगा, ये इसकी ड्यूटी है। ड्यूटी टू कॉम्पनसेट, तो कॉम्पनसेट करने की ड्यूटी है। अगर जो गुड्स आपने डिलीवर की थी वो एज़ पर जो है प्रॉमिस नहीं निकलती है, आपने गाड़ी एक किराए पे ली थी दो दिनों के लिए, लेकिन वो गाड़ी बीच रास्ते में ख़राब हो जाती है, तो इस कंडीशन में जो भी खर्चा उसका हुआ उसको कॉम्पनसेट, बेली का जो भी खर्चा उसको कॉम्पनसेट करने का राइट यहाँ पे है। आगे आपके पास यहाँ पे, अच्छा अब आपके पास यहाँ पे है राइट ऑफ बेलर। तो राइट ऑफ बेलर क्या है? बेलर सॉरी बेली के राइट यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। बेली जिसको चीज़ जो डिलीवर की गई है, तो पहला राइट उसका क्या बनता है? Right to use the good. जो चीज़ उसने बेलमेंट के अंडर ली है तो वो उस चीज़ को यूज़ कर सकता है जिस पर्पज़ के लिए उसने इसको लिया है। Right to know the defect of the good, तो ये बेलर की ड्यूटी थी कि वो सारे जितने भी डिफेक्ट थे उससे रिलेटेड बताए, तो जो अगर उसको ये राइट बनता है कि उसको सारे डिफेक्ट का पता हो उस प्रॉपर्टी से related. Right to mix the good, ये वो चीज़ों को मिक्स भी कर सकता है। बेली के पास राइट है कि बाकी चीज़ों के साथ उस गुड को भी मिक्स कर सकता है। अगर मिक्स मिक्स ऐसे तरीके से किया कि उनको सेपरेट किया जा सकता है तब तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर उनका मिक्सचर हो जाता है तो उसको अलग करने का राइट वहाँ पे रखता है। Right to reimbursement the expenses, जो जितने भी एक्सपेंसेस उस प्रॉपर्टी को उसने सेव करने में, सिक्योर करने में, केयर करने में, रिपेयर करने में लगाए हैं, वो सारा खर्चा जो है उसको आ, मिलना चाहिए, ये बेली का राइट है। राइट टू कॉम्पनसेट, तो कॉम्पनसेशन का राइट उसके पास है। अगर उसने कि जो चीज़ उसने एज ए बेलमेंट कॉन्ट्रैक्ट के अंडर ली थी वो चीज़ ख़राब निकली या एज़ पर सेटिस्फेक्शन वहाँ पे नहीं निकलती है तो उसको कॉम्पनसेशन लेने का राइट वहाँ पे है। Where the bailer was not entitled to make the bailment to the receive back the goods और give the direction but does not cause damage to a bailee, then the bailee is entitled to receive the compensation. Right to return the good to the co owner, तो यहाँ पे अगर किसी जो प्रॉपर्टी सॉरी जो गुड्स है उसके मालिक बड़े सारे हैं तो वो वन ऑफ द ऑनर को वो चीज़ जो है वापस कर सकता है, ज़रूरी नहीं है बाकी सभी ऑनर की कंसेंट वहाँ पे लेना। Right to stop the delivery, तो बेली के पास ये भी राइट है कि वो उस गुड्स की डिलीवरी जो उसको वापस देनी है बेलर को, उसको रोक सकता है। जब if the person other than the bailer claims the goods of, जो चीज़ बेल की गई है उसका एक और मालिक आ जाता है, बोलता है कि ये मेरी चीज़ है, तो उस कंडीशन में वो उस गुड्स की डिलीवरी रोक सकता है उस बेलर को, और वो कोर्ट में जा सकता है ये देखने के लिए कि उसका एक्चुअल मालिक कौन है। तो यहाँ पे आपके पास राइट्स ऑफ अपने बेली देखिए, तो बेली को राइट है उस चीज़ को यूज़ करने का, उसमें कोई डिफेक्ट जानने का, एक्सपेंसेस लेने का, कंपनसेशन लेने का, और को ओनर को गुड रिटर्न करने का, और डिलीवरी को स्टॉप भी कर सकता है, वापस कर उस गुड्स को डिलीवरी करने से स्टॉप भी कर सकता है।
अब ड्यूटी ऑफ बेली देख लें यहाँ पे, तो बेल उसकी सबसे पहले बेली की ड्यूटी क्या बनती है कि वो जो चीज़ उसको आ, बेल की गई है वो उस चीज़ की रीज़नेबल केयर करे। तो रीज़नेबल केयर करना उसकी जो सबसे इम्पोर्टेंट जिम्मेवारी यहाँ पे बन जाती है। पिरामिड फाइनेंस लिमिटेड वर्सेस रामकृष्ण अय्यर का केस है, A two thousand seven. It is the required from the bailee that he he is to take the such care of the goods bailee as a man of ordinary prudence prudence take the his own goods. तो एक आम इंसान जैसे अपनी चीज़ की केयर करता है वैसे ही उसको जो है उस बेल की हुई गुड्स की भी केयर करने की ज़रूरत है, इस केस में बोला गया था। आगे आपके पास ड्यूटी टू कॉम्पनसेट, तो यहाँ पे कॉम्पनसेशन की जिम्मेवारी बेली की भी बनती है। अगर बेली जो है जो चीज़ उसको बेलमेंट में आई है वो उसको ख़राब कर देता है, उसको डैमेज कर देता है या उसकी गलती से, उसकी नेग्लिजेंस से वो चीज़ ख़राब हो जाती है, तो वहाँ पे कॉम्पनसेशन लेने का राइट जो है किसके पास आ जाता है, बेलर के पास आ जाता है। ठीक है जी, ये आपको ध्यान में रखना है यहाँ पे। तो आगे आपके पास duty not to make the unauthorised use of good, तो जिस चीज़ जिस पर्पस के लिए चीज़ वो आपको दी गई है उसी पर्पस से आप उस चीज़ को यूज़ करेंगे, आप उसका कोई अलग पर्पस यूज़ और अलग पर्पस के लिए उसको यूज़ नहीं कर सकते। जैसे घोड़ा जो है आपको सिर्फ और सिर्फ हॉर्स राइडिंग के लिए दिया गया है और आप उसको जो है कैरेज के लिए यूज़ कर देते हैं तो वो गलत है। ये इसकी ड्यूटी है कि उसका अनऑथराइज यूज़ ना करे, जो यूज़ उसको ऑथराइज़ किया गया है उसी के अंडर वो उसको यूज़ करे। उसको गुड्स को मिक्स करने की यहाँ पे ड्यूटी नहीं है। उसकी कोशिश ये रहनी चाहिए कि वो चीज़ों को कभी भी मिक्स ना करे, और अगर वो मिक्स कर देता है और वो सेपरेटेबल नहीं है तो उस कंडीशन में उसको वहाँ पे कॉम्पनसेशन भी पे करना होगा। Duty to return the good, ये सबसे इंपॉर्टेंट बेली की यहाँ पे ड्यूटी है कि जब उस चीज़ का जो पर्पस था, ऑब्जेक्ट था, वो कंप्लीट हो जाता है तो वो चीज़ को वापस करे। Duty to return the increase, और जो चीज़ बेलमेंट की गई थी अगर बेली के पास उसका कुछ इंक्रीज़ हो जाता है, उस चीज़ में कुछ वैल्यू में बढ़ोतरी हो जाती है तो वो वैल्यू भी वापस करना जो है ज़रूरी है। इस तरीके से आपने यहाँ पे देखा कि बेलर और बेली के अपने अपने राइट एंड ड्यूटीज़ हैं। जनरली जो बेलर के राइट हैं वो बेली की ड्यूटी है और जो बेल बेली के राइट हैं वो बेलर के ड्यूटीज़ हैं। ठीक है जी, ये आपको ध्यान में यहाँ पर रखना है। इस तरीके से इस क्वेश्चन को करेंगे। Thank you so much.